कल 5 अगस्त 2021 है और इस दिन का जिक्र करना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि कल के दिन दो साल पूरे हो जाएंगे जब जम्मू कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को ख़त्म किया गया। जम्मू कश्मीर का जो आर्टिकल 370 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का था, उसे डाइल्यूट किया गया और जम्मू कश्मीर जो स्टेट थी, उसे दो यूनियन टेरिटरीज़ में बाइफर्केट कर दिया गया। कल के इस दिन के लिए आज ही People's Alliance for Gupkar Declaration, जिसे Gupkar Alliance के नाम से भी जाना जाता है, जिसमें कश्मीर की जो पॉलिटिकल पार्टीज़ है, उसमें नेशनल कॉन्फ्रेंस है, पीडीपी है, अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस है, सीपीआईएम है, उन्होंने मिलकर एक स्टेटमेंट जारी किया है और इस पाँच अगस्त की इस स्टेटमेंट पर उनका क्या कुछ कहना है, आए आप तक पहुंचाते हैं। सबसे पहली बात जो कही गई वो ये कि हम अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे और हर तरीके का शांतिपूर्वक कानूनी रास्ता अपनाएंगे अपने हकों की लड़ाई लड़ने के लिए। ये कहा गया कि अगस्त पाँच, जो दो साल का ये समय पूरा होने जा रहा है, दो साल हो चुके हैं जो अनप्रेसिडेंटेड असॉल्ट, यानी कि जो चीज़ एक्सपेक्टेड नहीं थी उस तरीके का हमला जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर किया गया और किस तरीके से आर्टिकल 370 को नलिफाई किया गया और साथ ही में जम्मू कश्मीर का जो रिश्ता भारतवर्ष के साथ था उसके उप-, उसे डैमेज कर दिया गया बुरी तरीके से। इस बात को अब दो साल होने जा रहे हैं, ऐसा पीएजीडी की स्टेटमेंट में कहा गया है। साथ ही में ये कहा गया कि जम्मू कश्मीर के कॉन्स्टिट्यूशन को डिमोलिश करके हर हदें कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी की पार कर दी गई हैं। जो स्पोक्समैन हैं उन्होंने ये भी कहा कि जम्मू कश्मीर जो एक ऐतिहासिक स्टेट थी उसके दर्जे को भी डाउनग्रेड कर दिया गया और उसे दो सेपरेट यूनियन टेरिटरीज में बांट दिया गया बिना लोगों की कंसेंट लिए। और साथ ही में जो जम्मू कश्मीर लेजिस्लेचर ने एक रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया था तीन मार्च 2004 को कि जम्मू कश्मीर का जो सेक्युलर कैरेक्टर है, उसकी जो यूनिटी है, उसे मेंटेन करके रखा जाएगा, उसे भी जो है ख़त्म कर दिया गया। साथ ही में अलग-अलग, अ, अलग-अलग हिस्सों में इस जम्मू कश्मीर को बांट दिया गया और वो भी गवर्नर्स रूल में जम्मू कश्मीर को प्लेस करके ये सब कुछ किया गया। ये कहा गया कि जो स्टेट की एग्जिस्टेंस है वही जो है ऐसा लग रहा है कि सेंटर की डिस्क्रिप्शन पर फैसले लिए जा रहे हैं कि जम्मू कश्मीर स्टेट का क्या किया जाना है और एक यूनिटरी स्टेट की ओर बढ़ा जा रहा है। ये भी उन्होंने कहा कि जो आर्टिकल 35 ए की एब्रोगेशन की गई, परमानेंट रेजिडेंट का जो स्टेटस था जम्मू कश्मीर में उसे रिडंडेंट कर दिया गया। जो भी जॉब्स के और लैंड के हकूक थे जम्मू कश्मीर के लोगों को, उन्हें आर्बिट्रेरीली बिना सोचे समझे हटा दिया गया, जिससे जो एलियनेशन है और इनसिक्योरिटी है जम्मू कश्मीर के लोगों में और अलग-अलग रीजन्स में वो बढ़ी है। जम्मू कश्मीर की इकोनॉमी को लेकर स्टेटमेंट में कहा गया कि जम्मू कश्मीर की इकोनॉमी कोलैप्स कर चुकी है, तार-तार हो चुकी है। जितने भी सेक्टर्स हैं, ट्रेड है, एग्रीकल्चर है, हॉर्टिकल्चर है, हैंडीक्राफ्ट सेक्टर है, हैंडीक्राफ्ट सेक्टर हैं, सभी बुरी तरीके से उन पर झटके लग चुके हैं और एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ वो भी घट रही हैं, रोज़गार के ऑप्शंस भी कम होते जा रहे हैं। क्या करप्शन कम हुई है, क्या गवर्नेंस बेहतर हुई है, ये सवाल पूछा गया और उसका जवाब भी अगली ही लाइन में ये दे दिया गया कि फैक्ट ये कहते हैं कि कोई भी जो सिंगल क्लेम किया जा रहा है वो खरा नहीं उतर पा रहा जब उस क्लेम को वेरीफाई करने की कोशिश की जा रही है। ये भी कहा गया कि ये प्रोसेस जो है वो जमहूरियत का गला घोंटने का है और जो डेमोक्रेटिक राइट्स यानी कि एक जमहूरियत में जो हक और हुकूक लोगों के पास होते हैं उसे भी ख़त्म करने की, ख़त्म करने का ये एक प्रोसेस है जो चल रहा है। क्लैंप डाउन और कॉन्टिन्यूस रिस्ट्रिक्शंस लोगों की मूवमेंट के ऊपर, मीडिया के ऊपर जो है उसकी वजह से ज़बरदस्ती का ये एक थोपा हुआ खामोशी जो है, थोपी हुई खामोशी देखने को मिल रही है जम्मू कश्मीर में, ऐसा स्टेटमेंट में कहा गया। साथ ही में ये भी ऐड किया गया कि इन दो सालों में ये साफ तौर पर समझ आ गया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया किसी भी तरीके के अनलॉफुल, गैर कानूनी तरीके अपना सकती हैं जम्मू कश्मीर के लोगों को स्मॉलर यूनिट्स में डिवाइड करने के लिए, जम्मू कश्मीर के लोगों की नौकरियों के और जो उनके हुकूक हैं वो छीनने के लिए, साथ ही में जो नेचुरल रिसोर्सेज के ऊपर उनके राइट्स हैं उन्हें भी छीनने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है। सिविल और डेमोक्रेटिक राइट्स की बात की गई कि उन्हें भी सप्रेस किया जा रहा है और साथ ही में इनडिस्क्रिमिनेट अरेस्ट हो रही हैं, हरासमेंट हो रही है हर तरीके के लोगों की, जो एम्प्लॉयज़ हैं उन्हें अलग तरीके से हरास किया जा रहा है। और साथ ही में अब जो रिसेंट डिसीजन लिया गया है यानी कि पासपोर्ट इशू नहीं किए जाएंगे और सरकारी नौकरियां नहीं दी जाएंगी उन लोगों को जिन लोग लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशंस में इन्वॉल्व रहे हैं या जिन्होंने स्टोन पेल्टिंग की है, उसको लेकर भी ये कहा गया कि एडवर्स पुलिस रिपोर्ट यानी कि पुलिस की दी हुई एक बुरी रिपोर्ट जो है वो कोर्ट ऑफ लॉ में जिस व्यक्ति को गिल्टी माना जा सकता है, इन दोनों बातों को सब्स्टिट्यूट नहीं किया जा सकता। जो पुलिस कह रही है और जिस व्यक्ति को कोर्ट कहता है कि ये गिल्टी है, उन दोनों में एक बहुत बड़ा अंतर है। ये कहा गया कि जस्टिस सिस्टम के जो मेन जो स्तंभ है उन्हें भी जो है उन्हें गिराने की कोशिश की जा रही है, उसकी वायलेशन करने की कोशिश की जा रही है। साथ ही में भारतीय जनता पार्टी के नए कश्मीर के वादे को लेकर ये कहा गया स्टेटमेंट में कि वो वादा जो है वो एक मजाक बन के रह चुका है। लोगों ने सवाल पूछना शुरू कर दिए हैं अथॉरिटी से कि आपने नया कश्मीर का वादा दिया, जो कश्मीर था उसे आपने ख़त्म करके क्या आ, हासिल कर लिया। जो हिस्टोरिक स्टेट थी जम्मू एंड कश्मीर की, जो स्ट्रगल था जम्मू कश्मीर के लोगों का, उन्हें आपने इस तरीके से तोड़ मरोड़ दिया है कि लोग पूछ रहे हैं कि हमें हासिल क्या हुआ। उसके अलावा ये भी कहा गया कि आ, जब जम्मू कश्मीर को, जब जम्मू कश्मीर के संदर्भ में फैसले लिए गए थे अगस्त पाँच दो हज़ार उन्नीस को, तो ये सोचा गया था, ये होप किया गया था कि चीज़ें बेहतर होंगी। लेकिन अब जब जम्मू कश्मीर के ही अलग अलग लीडर्स जाकर प्रधानमंत्री से मिले तो उन्होंने जो जो बात की कि किस तरीके से दिल की दूरी को दिल्ली की दूरी को और दिल की दूरी को कम करना है और लोगों की लोगों ने मिला भी उनसे जाके। इस रीसेंट पार्टिसिपेशन के बाद ऐसा लग रहा था कि लोगों में कॉन्फिडेंस बूस्ट करने के लिए एक ट्रस्ट डेफिसिट जो क्रिएट हुआ है उसे रीबिल्ड करने के लिए कोशिशें की जाएंगी। लेकिन ये कहा गया कि जम्मू कश्मीर आज भी दिल्ली से ही उतना उतना ही दूर है और दिल से उतना ही दूर है जितना रहा करता था। और डिस्टेंसेस जो हैं वो फासले बढ़ते जा रहे हैं। डिसहार्टनिंग जो लोगों में बन चुकी है, डिसहार्टनिंग फीलिंग आ चुकी है, वो और गहरी हो हो चुकी है। और आखिर में ये कहा गया कि हम हर एक खित्ते के लोगों से, हर एक कम्युनिटी के लोगों से ये अपील करते हैं कि आप यूनाइटेड रहें। फॉल्स और स्लैंडरस जो कैंपेन्स की जा रही हैं, लोगों को बांटने की कोशिश की जा रही हैं, लोगों को डिसार्म करने की कोशिश की जा रही हैं, उन पर कान ना धरें। हम इस बात से हम हम समझते हैं कि अगर हम अपनी स्ट्रगल को कंटिन्यू रखेंगे, हम हर कोशिश करेंगे कि हम अपने हकों की लड़ाई लड़ सकें, चाहे वो आ, कानूनी तरीकों से हो, चाहे वो अन्य जितने भी पीसफुल मीन्स हैं उनसे हो। ये स्टेटमेंट जारी की है People's Alliance for Gupkar Declaration ने कल के दिन को मार्क करने के लिए। कल का दिन मैं आपको बता चुकी हूँ, पाँच अगस्त 2021, जिस दिन दो साल पूरे हो जाएंगे जम्मू कश्मीर के स्पेशल स्टेटस को ख़त्म हुए हैं।